फटाफट बुलेटिन्स में आपका स्वागत है। सार्वजनिक बैंक के कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, सैलरी में पंद्रह फीसदी का इजाफा, इंसेंटिव भी मिलेंगे। बता दें, सरकारी बैंकों के कर्मचारियों में पंद्रह फीसदी का बढ़त का निर्णय लिया गया। यह बढ़ोतरी एक नवंबर से लागू होगा। बकरा ईद के अवसर पर भोपाल में लॉकडाउन, कांग्रेस के विधायक ने किया आंदोलन। एमपी के राजधानी में कोरोना केसेस को बढ़ते देख शिवराज सरकार ने भोपाल सिटी में 22 जुलाई यानी शुक्रवार की रात से 10 दिन तक लगाया लॉकडाउन करने का निर्णय। वहीं लॉकडाउन से नाराज कांग्रेस नेता एमएल एमएलए आरिफ ने लॉकडाउन को बताया गलत और कहा बकराईद राखी पर लॉकडाउन करने का नियम सही नहीं, ये हिटलर शाही है। WHO से बड़ी खबर, WHO ने कहा 2021 से पहले कोरोना वैक्सीन बनने की उम्मीद नहीं। ईद ul-azaha यानी बकरा ईद को लेकर यूपी सरकार ने की guidelines जारी। कोरोना संकट और सावन के महीने को देखते हुए यूपी सरकार ने बकरा ईद और जानवरों को कुर्बानी के लिए guidelines जारी किए। यूपी पुलिस ने लोगों से अपील की, सभी लोग अपने घर में रहकर बकरा ईद का त्यौहार मनाएं, किसी एक जगह पर भीड़ ना लगाएं। guidelines में यह भी कहा गया कि पुलिस लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करे, लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करवाने के लिए जागरूक करे। कोरोना संकट और लॉकडाउन से अप्रैल से जून के बीच ढाई करोड़ और ढाई से लेकर तीन करोड़ मजदूरों का रोजगार छिन गया, यह एक सर्वे के अनुसार पता चला है। कई राज्य बाढ़ से जूझ रहे हैं, जिसमें असम में छप्पन लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित। इसके लिए केंद्र सरकार ने असम को बाढ़ की स्थिति देखते हुए उसे निपटने के लिए 346 करोड़ रुपए जारी करने की घोषणा की। एक और बड़ी खबर, नोएडा में लॉकडाउन का उल्लंघन करने के आरोप में तेरह लोग गिरफ्तार किए गए। यूपी के जनपद गौतम बुद्ध नगर में लॉकडाउन का उल्लंघन करने की वजह से तेरह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। महाराष्ट्र में बीते 24 घंटों में मिले दस हजार से ज़्यादा नए मामले, 80 लोगों ने जान गंवाई। एक और बड़ी खबर आ रही है, Bjp नेता की कोरोना वायरस से हुई मौत। बता दें, Bjp नेता MLC Sunil Singh corona virus की वजह से हो गई इनकी मौत। ऐसी न्यूज़ देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें, like करें और शेयर करें।